हेलो, तो हम लोग पढ़ रहे थे PROFIT AND LOSS, जिसके अंदर आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप फोर के बारे में। और टाइप फोर है अपना comparison between selling price to cost price. देखिए इसमें किस किस तरह के अपने पास क्वेश्चन बनने वाले, रिसेंटली एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछेंगे, उन सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो देखो आपको इसके मतलब समझना है कंपेरिजन ही नहीं। तो कंपेरिजन कब जरूरत पड़ेगी कि भाई आपको जब फिक्स आर्टिकल नहीं दिया जाए, आपको किसी रेट के हिसाब से दिया जाए कि पाँच का क्रय मूल्य छः के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो आपको लॉस हो रहा है कि प्रॉफिट, तो उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखो अगर आपके सामने कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए कि भाई cost price of X article, ठीक है, cost price of X article equal दिया जाए आपको selling price of Y article, तो यहाँ पर आपको PROFIT AND LOSS फाउंड करने की बात हो सकती है। एक्स आर्टिकल तो खरीदे हैं और बेचे कितने वाई, तब दोनों रुपये बराबर बराबर हो चुके हैं। तो यहाँ से देखो आप cost price and selling price का रेशियो निकाल सकते हैं। कैसे कि आपने देखा एक्स का कॉस्ट प्राइस एक का अगर कॉस्ट प्राइस मैं सीपी मानूं तो एक्स का कितना हो जाएगा एक्स सीपी, एंड इसका सेलिंग प्राइस वाई आर्टिकल बेचे थे और इसका सेलिंग प्राइस मैं लिखूं एसपी, तो एसपी रहेगा। फिर देखो एसपी यहाँ पर मल्टीप्लाई इस साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, और ये एक्स यहाँ पर मल्टीप्लाई दूसरी तरफ जाएगा तो वाई के डिवाइड हो जाएगा। यानी यहाँ से आपको ये पता चल जाएगा कि cost price and selling price का आपस में तुलना करने पर रेशियो कितना आ रहा है। तो कॉस्ट प्राइस से सेलिंग अगर अधिक होगा तो आपको प्रॉफिट होगा, कम होगा तो आपको लॉस हो जाएगा। तो आप डायरेक्टली इस रेशियो से काउंटिंग करते हैं। जैसे मान लो यहाँ पर अगर मान लो रेशियो आपके पास आ रहा है five ratio seven, five ratio seven, तो आपने देखे पाँच पर प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, तो प्रॉफिट हो रहा है। अगर यहीं पर रेशियो आ जाए अपने पास फोर रेशियो थ्री, तो आप बोलेंगे चार पर तीन यानी एक का लॉस हो जाएगा। तो फाइनली अपना जो रेशियो आएगा उसके हिसाब से आप सॉल्व करते हैं कि प्रॉफिट होगा प्रॉफिट काउंट करेंगे, लॉस होगा तो आप लॉस काउंट करने वाले हैं। क्लियर है बात? तो इसको आप नोट करिए, पूरा टॉपिक इसी पर है। पहले हम बिल्कुल आसान क्वेश्चन पढ़ेंगे, फिर थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ते रहेंगे। देखिए आपके सामने अगला क्वेश्चन है। आपको बोला है कि if the purchase price of five books is equal to the selling price of four books, यानी पाँच किताबों का क्रय मूल्य चार वस्तु पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो आप यहाँ से लिखेंगे फाइव बुक्स। तो अपना कॉस्ट प्राइस को मैं अगर सीपी मानूं तो कितनी बुकें हैं? पाँच। और जब बेचने की बारी आई तो सेलिंग प्राइस किसके बराबर हो गया? चार वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर हो गया, यानी five S C P is equal to four S P. तो यहाँ से देखो सीपी अपनी जगह पर है, एस पी को मैं इस साइड लाऊँगा इसके डिवाइड में हो जाएगी, फोर अपनी जगह पर है और फाइव इस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा।
तो यहाँ से फाइनली आप पास में cost price and selling price का रेशियो कितना आया है, चार से पाँच। तो अब बताओ प्रॉफिट हो रहा कि लॉस, तो आप बोलेंगे चार से पाँच हो गया, यानी एक का हो गया प्रॉफिट, और एक का प्रॉफिट हुआ किस पर, फोर पर, और प्रॉफिट परसेंटेज आप निकालें, आप बोलेंगे वन बाई फोर, मल्टीप्लाई करेंगे आप हंड्रेड से, तो आपका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंटेज। तो इस तरह से आपको कंपेरिजन करते हुए एक रेशियो बनाना है ताकि हम पूरा आंसर निकाल पाए कि प्रॉफिट होगा कि लॉस। तो इसको आप नोट करते हैं, अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका इसी तरह से है जैसा आपने पिछला वाला क्वेश्चन पढ़ा था कि आपको बोला है कि if the purchase price of eight book, यानी आठ वस्तुओं का क्रय मूल्य छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, कि जब आपने आठ वस्तुएँ खरीदी थी उतने पैसे दिए थे जितने पैसे तो आपको छह वस्तुओं को बेचने पर ही मिल गए थे, तो आपको प्रॉफिट और आगे लॉस, तो आप बताने वाले अब चीज़ें। तो आप लिखेंगे आठ वस्तुओं का क्रय मूल्य, और क्रय मूल्य हमने सीपी माना है कितने वस्तुओं का, आठ का, बराबर किसके होगा, छह वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के, तो आपने छह वस्तुओं का एसपी लिख दिया गया। अब देखो cost price and selling price का रेशियो कितना आएगा अपने पास में, तो सिक्स अपनी जगह पर है और एट इस साइड आएगा, डिवाइड हो जाएगा, दोनों को देखो दो दो का भाग जाए कितना आएगा, तीन बटे चार। क्लियर है बात यहाँ तक। तो फाइनली अपने पास में cost price and selling price का रेशियो कितना आया, थ्री रेशियो फोर। तो आप बोलेंगे भाई अगर कॉस्ट प्राइस इसका तीन है, सेलिंग प्राइस इसका चार है, तो आपको प्रॉफिट हुआ कि लॉस, तो आप बोलेंगे बिल्कुल सर प्रॉफिट हुआ, कितने का, एक का प्रॉफिट हुआ किस पर, तीन पर, और परसेंटेज निकालें तो मल्टीप्लाई करते हैं आप हमेशा हंड्रेड से, तो आपका आंसर क्या आएगा, thirty three one by three percentage, जो कि ऑप्शन नंबर सी में, बी में है। ठीक है, तो इसको आप करेंगे नोट। इसी तरह से आपको सामने एक अगला और क्वेश्चन है, स्टार्टिंग क्वेश्चन बिल्कुल आसान आसान, ध्यान से समझेंगे। आपको बोला if selling price of an article is seven fifth times of its cost price, कि जितनी इसकी कॉस्ट प्राइस है उसी कॉस्ट प्राइस का सात बटे पाँच भाग या सात बटे पाँच गुना सेलिंग प्राइस है। तो आप इस तरह से लिखेंगे कि भाई एक तो अपना होगा कॉस्ट प्राइस, एक होगा अपने पास में सेलिंग प्राइस। आपको बोला है कि सेलिंग प्राइस क्या होगा, कॉस्ट प्राइस का सात बटे पाँच भाग, पाँच गुना कॉस्ट प्राइस का सेवन फिफ्थ टाइम्स क्या होगा सेलिंग प्राइस। अब देखो आप cost price and selling price का रेशियो निकालना चाहेंगे तो सेलिंग प्राइस यहाँ पर इस साइड आएँगे तो क्या हो जाएँगे डिवाइड के अंदर। देखो यहाँ पर अगर इसको इस साइड भेज दें तो आप लिखेंगे सेवन बाई फाइव अपनी जगह पर है, सेलिंग प्राइस अपनी जगह पर है और कॉस्ट प्राइस इस साइड से इस साइड आएगा, क्या हो जाएगा? डिवाइड। तो आपने देखा इस बार कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस रेशियो कितना आ रहा है, पाँच से रेशियो कितना आ रहा है, सात। ऐसे ऊपर नीचे कोई चेंज हो जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप चाहे कॉस्ट प्राइस ऊपर लिख दो, सेलिंग प्राइस नीचे, रेशियो आपको सही से बनाना है। तो आपने देखा कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस रेशियो कितना बन रहा है, पाँच से सात, यानी प्रॉफिट कितना हो रहा है आपको यहाँ पर, तो प्रॉफिट हो रहा आपको दो का, हुआ किस पर है, पाँच पर, और परसेंटेज निकाल दे तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे आप, हंड्रेड से। तो टू बाई फाइव, फाइव का डिवाइड हंड्रेड में twenty time, twenty into two आपका आंसर कितना आएगा, फोर्टी परसेंटेज। तो इस तरह से आपको बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। ठीक है, नोट करेंगे आप, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। देखो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन भी आपको यही बोला गया है कि 75 वस्तुओं का क्रय मूल्य 100 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो यहाँ पर आपको बतानी है हानि परसेंटेज। तो हानि का प्रतिशत कितना होगा, तो आप वही चीज़ लिखेंगे भाई किसका कॉस्ट प्राइस दिया गया और कितनी वस्तुओं का सेलिंग प्राइस दिया गया। तो आप लिखेंगे भाई 75 सीपी का मान किसके बराबर होगा, 100 एसपी के बराबर होगा। तो यहाँ से देखो कॉस्ट प्राइस अपनी जगह पर है, सेलिंग प्राइस इस साइड लाएंगे डिवाइड हो जाएगा, 100 अपनी जगह पर है और 75 इस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। फिर आगे आप सॉल्व करेंगे 25 से कटेगा 4 टाइम एंड 25 से कटेगा 3 टाइम। फाइनली रेशियो कितना है अपने पास में, 4 रेशियो 3। क्या आपका कॉस्ट प्राइस अगर 4 होगा तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, 3। तो बताओ लॉस हुआ कि प्रॉफिट, तो बिल्कुल इस बार लॉस हुआ है क्योंकि आपका जो सेलिंग प्राइस है वो कम हो गया है कॉस्ट प्राइस से, और इस केस में हमेशा आपको लॉस होता है। तो आप देखो लॉस हुआ कितने का है, तो 4 पर 1 का लॉस हुआ है ना, तो 4 पर आपको 1 का लॉस हुआ है, तो one by four into hundred multiply करें तो आपका आंसर कितना आएगा, 25% का आपका लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो आपने 75 वस्तुएं खरीदी हैं और 100 वस्तु आपने बेची हैं, तो इस प्रकार से आप इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर आप इसको काट के 25 कर लेंगे। क्लियर है बात यहाँ तक की? चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन फिर एक इसी तरह से है कि 120 वस्तुओं का क्रय मूल्य 80 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो आप बताएंगे प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा। तो भाई आपको 120 वस्तुओं को खरीदने और 80 वस्तुओं को बेचने पर आपको बराबर बराबर प्राइस मिलता है। तो आप कह सकते हैं भाई डायरेक्टली कि 120 वस्तुओं का सीपी तो 120 सी पी is equal हो जाएगा 80 एस पी। तो यहाँ से देखो आप cost price and selling price का रेशियो निकालें कितना आएगा, 80 अपॉन 120। और इस दोनों को आप और छोटा भी कर सकते हैं कि 80 और 120 किस नंबर से कट जाएंगे, तो आप 2 5 किसी से काटा, आप बड़े नंबर से काटेंगे 40 से भी कट जाएगा डायरेक्टली। 40 का भाग 2 बार और 40 का भाग 3 बार। तो यहाँ से देखो कॉस्ट प्राइस बढ़ा है कि सेलिंग प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस बढ़ा है इसलिए, सॉरी सेलिंग प्राइस बढ़ा है इसलिए आपको क्या होगा, प्रॉफिट। यानी 2 से 3 हो चुका, आपको प्रॉफिट कितने का हुआ, एक का प्रॉफिट हुआ है, एक का, किस पर, 2 पर, और परसेंटेज निकालते तो मल्टीप्लाई करते हैं 100, तो आपका आंसर क्या आएगा, 50% प्रॉफिट हो जाएगा इस केस के अंदर। तो इसको आप नोट करेंगे, हमेशा ध्यान रखना है जब भी ऐसे क्वेश्चन आए डायरेक्टली सीपी को सीपी मान लेना, एसपी को एसपी, ताकि अपने पास एसपी एंड सीपी का रेशियो बन जाएगा, और रेशियो बन जाएगा तो आगे क्वेश्चन करना बहुत आसान हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अब देखो इसी में थोड़ा सा पैटर्न बदल के आपसे पूछ लिया जाएगा, पढ़ेंगे आप इस क्वेश्चन को कि आपको बोला है कि when Vijay sell 12 pen he gets a profit equal to the cost price of 2 pen, कि जब उसने 12 पेन बेचे हैं तो 2 पेन के क्रय मूल्य के बराबर इसको प्रॉफिट होता है। तो आप बताओगे उसका प्रॉफिट परसेंटेज क्या था, कि ये तो एक आइडिया लगा लिया भाई कि 12 पेन बेचोगे तो 2 पेन के बराबर क्रय मूल्य का प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट परसेंटेज में कितना है वो आपको बताना है। तो देखो जब भी बेचने की बात करें, पिछली बार तो आपको देखो डायरेक्ट दिए थे इतने खरीदे इतने बेचे, अब जब डायरेक्ट आपको बेचने की बात करें 12 पेन आपने बेचे हैं, तो एक बात ध्यान रखना कि 12 पेन बेचे हैं मतलब 12 पेन आपने खरीदे भी होंगे, 12 पेन खरीदे हैं और 12 पेन बेचे हैं और आपको हुआ प्रॉफिट। और प्रॉफिट आप कैसे काउंट करते हैं भाई, प्रॉफिट आप निकालते हैं सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को घटाकर। तो यहां पर भी आप वही बात करेंगे कि 12 वस्तुएं आपने बेची है यानी 12 एसपी और उसमें से आप 12 सीपी घटाएंगे तब आपको होगा प्रॉफिट। सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस घटाया है और आपको प्रॉफिट कितना हुआ है, 2 पेन के क्रय मूल्य के बराबर। ठीक है, तो आप लिखेंगे 2 सीपी। ठीक है, एसपी में से सीपी घटाया प्रॉफिट बचता है और प्रॉफिट के बराबर आपने प्रॉफिट लिखा है। अब देखो इस 12 सीपी को भी इस साइड ले जाते हैं तो यहाँ पर बचेगा 12 एसपी इक्वल हो जाएगा अपने पास में 14 सीपी। ठीक है, अब इस एसपी को भी इस साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, अपॉन डिवाइड हो जाएगा और 14 इस साइड आएगा तो 12 का डिवाइड हो जाएगा।
तो यहाँ पर देखा जाए तो आपका रेशियो कितना आएगा, सिक्स एंड सेवन, कि cost price and selling price का रेशियो आ रहा आपका छः और सात, कि अगर आपका कॉस्ट प्राइस छः है तो सेलिंग प्राइस सात हो चुका है, यानी यहाँ पर प्रॉफिट नज़र आ रहा है कि बिल्कुल नज़र आ रहा है कितने का, तो प्रॉफिट हुआ आपको एक का, किस पर, छः पर, और परसेंटेज निकालें तो आप मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड, तो इतना आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो वन सिक्स किसका मतलब होता है, sixteen point six six percentage, या फिर sixteen two by three percentage भी हो सकता है, ये एक ही बात है दोनों को दोनों, ठीक है। तो इसको आप नोट करेंगे, ध्यान रखना हमेशा कि प्रॉफिट कैसे काउंट करते हैं एंड लॉस कैसे काउंट करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन फिर से पढ़ेंगे आप, उसी तरह क्वेश्चन है कि बीस साइकिल बेचने पर विनय को दो साइकिलों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो जाती है। तो देखो पहले आप ये समझेंगे कि लॉस काउंट कैसे करते हैं। तो जब भी आपको लॉस होता है तो आप कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस घटाते हैं। प्रॉफिट होता तो सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस, एंड आपको लॉस होता है तो आप कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस घटाते हैं, इतना आपको पता होगा। फिर आपने बीस साइकिल बेची है, तब आप ये भी सोचेंगे कि जब बीस साइकिल बेची है मतलब ट्वेंटी साइकिल आपने खरीदी भी होंगी, जब खरीदोगे तब भी बेचोगे, ठीक है, एंड तब आप PROFIT AND LOSS की बात करेंगे। तो अब आप इसका यूज लेने वाले हैं कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस, यानी ट्वेंटी सी पी में से आप ट्वेंटी एस पी घटाओगे तब जाके आपको लॉस कितने का होगा, दो साइकिल के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी टू एस पी के बराबर। अब देखो एस पी माइनस का इस साइड जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ट्वेंटी सी पी इक्वल अपना आएगा ट्वेंटी टू एस पी। अब आगे आप सी पी को इस अपनी जगह पर है, एस पी को इस साइड लाओगे तो क्या बचेगा, बाईस बट्टे और बीस इस साइड जाएगा तो अपॉन हो जाएगा, और इसका आप रेशियो निकाल दे कितना आएगा, ग्यारह बट्टे दस। कि फाइनली अपना रेशियो कितना आ रहा है, ग्यारह बट्टे दस, यानी आपने खरीदा अगर एक साइकिल को ग्यारह में है तो साइकिल को बेचा कितने में, दस के अंदर। ग्यारह में खरीद कर जब दस में बेचोगे आपको लॉस होगा प्रॉफिट, तो बिल्कुल लॉस हो रहा है यहाँ पर कितने का, एक का लॉस हुआ है ग्यारह पर, तो एक का लॉस ग्यारह पर, तो आपका आंसर भी कितना आएगा, आप निकाल सकते हैं एक बट्टे ग्यारह इंटू हंड्रेड, तो आपका आंसर आएगा nine one by eleven percentage. तो इसको आप नोट करेंगे, ध्यान यही रखना, पिछले वाला क्वेश्चन प्रॉफिट था, यहाँ पर अपना लॉस है, तो इस बात का ध्यान रखने की भाई लॉस काउंट कैसे करते हैं, ठीक है, करो नोट इसको।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी से रिलेटेड ही क्वेश्चन अपने पास है कि आपको बोला है on selling thirty articles a person incur loss equal to cost price of five articles, कि जब वो तीस वस्तुएँ बेचेगा तो पाँच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर इस बार लॉस हो जाएगा। तो आपको बताना इसको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस, कि दोनों भी हो सकते हैं। आप काउंट करेंगे तब आपको पता चलेगा कि भाई ज़्यादा में बिक्री है कम में बिक्री, तो आप कंपैरिजन करते हैं यहाँ पर cost price and selling price का। तो देखो तीस वस्तुएँ बेची हैं तो यहाँ पर देखो क्रय मूल्य के बराबर लॉस होता है, एंड लॉस के अभी अभी आपने लिखा कि लॉस कैसे काउंट करते हैं, कॉस्ट प्राइस में से आप सेलिंग प्राइस को घटाते हैं। तो यहाँ से देखो तीस वस्तुएँ आपने खरीदी हैं और उतनी उतनी वस्तु आपने बेची हैं, तब आपको लॉस हुआ है पाँच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर। तो यहाँ पर आप सीपी ही लिखने वाले हैं, ठीक है। अब देखो आगे आप कैलकुलेट करेंगे सीपी को सीपी के साइड, एसपी को एसपी के साइड भेजेंगे। तो अब देखो एसपी है अपनी जगह पर इस साइड आएगा और सीपी इस साइड आएगा, तो तीस में से पच्चीस पाँच घटेगा, कितना बचेगा ट्वेंटी फाइव सीपी, और ये थर्टी इस साइड हो जाएगा थर्टी एसपी। अब देखो सीपी और एसपी उस साइड जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, और यहाँ पर रेशियो कितना बनेगा तीस बट्टे पच्चीस, और इसको आप पाँच से कट कर सकते हैं, कट सकते हैं दोनों में पाँच का भाग जाएगा, तो इसमें भाग जाएगा छः बार और इसमें पाँच का भाग जाएगा पाँच बार, यानी अपने पास फाइनल रेशियो आएगा cost price and selling price का छः और पाँच। आप बोलेंगे छः में खरीदी हुई चीज़ को पाँच में बेचा जा रहा है, छः में खरीदा पाँच में बेचा, यानी लॉस हो गया, और लॉस कितने हो रहा आपको, एक का लॉस हुआ छः पर, और परसेंटेज निकालने मल्टीपल करेंगे आप हंड्रेड से, तो आपका आंसर क्या आएगा भाई sixteen point six six percentage, और वो भी क्या होगा लॉस, न कि प्रॉफिट। इन बातों का ध्यान रखेंगे आप, प्रॉफिट कैसे काउंट करते हैं, लॉस कैसे काउंट करते हैं, उसी से रिलेटेड पूरा पूरा अपने पास ये टाइप है, ठीक है। करिए इसको नोट, फिर हम अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। देखो अगला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे आप। आपको बोला गया कि एक कपड़े की दुकान में जब महेश चार सौ इकतालीस रुपये में पच्चीस शर्ट बेचता है तो इसे चार शर्ट के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। देखो इस क्वेश्चन को बिल्कुल शॉर्ट कैसे करना आपको कि पच्चीस शर्ट बेचेगा तो चार शर्ट के क्रय मूल्य के बराबर लॉस हो रहा है, ठीक है। तो इस ऊपर वाली लाइन को एक बार के लिए आप स्किप करते हुए नीचे वाली लाइन को जरूर पढ़ेंगे पहले कि पच्चीस शर्ट बेचेगा तब उसको चार शर्ट के क्रय मूल्य के बराबर लॉस होता है, और लॉस होगा तो आप किसको किसमें से घटाएँगे, कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को आप घटाने वाले हैं। तो पच्चीस शर्ट बेचता है यानी पच्चीस आपने खरीदा भी होगा और जब आपने 25 शर्ट बेच दिए तो आपको लॉस हो गया है, और ये लॉस कितने का हुआ आपको, चार शर्ट के कॉस्ट प्राइस के बराबर। अब आगे सॉल्व करेंगे आप, कॉस्ट प्राइस को कॉस्ट प्राइस की तरफ ले आओ, सेलिंग प्राइस को दूसरी तरफ ले जाओ। तो 25 में से 4 इस साइड का माइनस हो गया, कितना बचेगा, 21 सीपी इक्वल हो जाएगा अपने पास है 25 एसपी। तो ये बात आपने यहाँ पर निकाल दी है कि 21 वस्तुएँ खरीदी हैं और 25 वस्तुएँ बेचोगे तो दोनों के दोनों बराबर हो जाएँगे। अब देखो ऊपर वाली लाइन को कि दुकान में जब महेश ने चार सौ इकतालीस रुपये में 25 शर्ट बेची है, यानी ये शर्ट है कितने में बेची, 25, 441 के अंदर। 25 शर्ट का विक्रय मूल्य 441 है, तो क्या यही 441 21 सीपी का भी तो मान होना चाहिए। 21 कॉस्ट प्राइस का मान और 25 सेलिंग प्राइस का मान दोनों बराबर होंगे, तो आप लिखेंगे भाई ये भी कि जो 21 सीपी है इसका मान भी अपने पास में 441 ही होने वाला है। तो कॉस्ट प्राइस का रेट क्या आएगा अपना, 21 इस साइड आएगा, डिवाइड हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना आएगा, 21। और यही आपसे पूछा गया कि एक शर्ट का कॉस्ट प्राइस क्या होगा। तो इतना सा छोटा लॉजिक आपको पता होगा तो क्वेश्चन को बहुत जल्दी से सॉल्व कर लेंगे आप कि भाई 21 का सीपी 25 के एसपी के बराबर हो गया और इसका मान ऑलरेडी आपके पास गिवन था। ठीक है, करिए इसको नोट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है अपने सामने। अब देखो आगे अपने पास कुछ और क्वेश्चन आए हैं कि भाई आप cost price and selling price का कंपैरिजन और किस तरीके से करेंगे। पहले वाले क्वेश्चन बिल्कुल आसान थे, अब आप इस क्वेश्चन को भी समझेंगे। ठीक है, कि आपको बोला है कि एक दुकानदार एक वस्तु को 22% के प्रॉफिट पर बेच रहा है, कि वो पहले 22% प्रॉफिट पर बेच ही रहा था। अगर देखो अब आगे इमेजिन हो रहा है, यदि वो 12% कम कीमत पर खरीदता, मतलब पहले 100 में खरीदा तो बाद में 12% कम में खरीदेगा, पहले अगर 200 में खरीदेगा तो उसका 12% निकाल के कम कर लेना है। फिर बोला कि 12% कम में खरीदेगा और 25% के प्रॉफिट पर बेचें तो उसको 66 रुपये कम मिलेंगे। जितना पहले मिल रहा था पहले वाला प्रॉफिट में, आज उसको 66 रुपये कम मिलेंगे। तो आपको बताना उस वस्तु का रियल में कॉस्ट प्राइस कितना है। तो अब देखो बात करेंगे हम कॉस्ट प्राइस की, एंड आप प्रॉफिट कमाओगे उसके बाद आएगा सेलिंग प्राइस। तो आपने माना यहाँ पर कि कॉस्ट प्राइस इनिशियल कितना मान ले 100, तो जब आपने इसको 22% की प्रॉफिट पर बेचा होगा तो इसका सेलिंग प्राइस कितना आएगा भाई, 122। क्लियर है यहाँ तक? 100 आपने माना है, उस पर 12% प्रॉफिट कमाया तो 122 हो गया।
फिर आपको बोला है कि इसने 12 परसेंट अगर कम पर खरीदा जाए तो जब ये 12 परसेंट कम पर खरीदेगा, यानी हंड्रेड की बजाय कितने में खरीदेगा भाई? बारह परसेंट कम में खरीदेगा, यानी कितने में खरीदेगा? और हंड्रेड का बारह परसेंट बारह ही होता है तो आप क्या लिखेंगे? एट्टी एट के अंदर। कितने में खरीदेगा? एट्टी एट। फिर बोला कि ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट और बेच दिया जाएगा, इतने में कम खरीदेगा और ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट कमाएँगे भाई। तो आप बोलेंगे अब प्रॉफिट ट्वेंटी फाइव ऐड नहीं करना यहाँ पर, डायरेक्ट एट्टी एट का ट्वेंटी फाइव परसेंटेज मान निकाल के फिर आप ऐड करेंगे। तो यहाँ से देखो प्रॉफिट कितने का हो रहा है, तो एट्टी एट का ट्वेंटी फाइव परसेंटेज निकालेंगे, वन फोर्थ आएगा, तो वन फोर्थ आपका आंसर कितना आएगा? बाईस। यानी अब बाईस का प्रॉफिट होगा, आप बेचेंगे कितने में? एक सौ दस के अंदर। क्लियर है यहाँ तक की बात। अब देखो हम कंपेयर करेंगे वापस से कि पहले आपने सौ में खरीदा है, एक सौ बाईस में बेच रहे थे, बारह परसेंट कम में खरीदे यानी एट्टी एट में, फिर आपने ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट एक सौ दस हो गए। अब देखो पहले वाले सेलिंग प्राइस और बाद वाले सेलिंग प्राइस का क्या कंपेयर है, तो आप देख रहे हैं यूनिट की बात करें एक सौ बाईस और एक सौ दस कितने कम मिले यहाँ पर बारह यूनिट, और इसी बारह यूनिट का आपको रियल में मान कितना दे रखा है? सिक्सटी सिक्स रुपये। बारह यूनिट का रियल मान सिक्सटी सिक्स, यानी वन यूनिट का मान कितना है, आप ट्वेल्व का डिवाइड करेंगे फाइव टाइम सिक्सटी, फिर बचा अपने पास में सिक्स, पॉइंट लगाएँगे फिर से सिक्सटी तो फाइव, यानी एक यूनिट का मान कितना आएगा फाइव पॉइंट फाइव। आपसे पूछा गया इस वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, एंड कॉस्ट प्राइस आपने क्या माना था हंड्रेड, तो आपके पास हंड्रेड का मान कितना आएगा फाइव फिफ्टी। तो ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो ऐसे आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो ये रहता अच्छा क्वेश्चन कंपैरिजन वाला। इसके जैसे और क्वेश्चन पढ़ने दो तीन लगातार, ताकि आपके एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन फिर से आप पढ़ेंगे, सेम डिटो क्वेश्चन पिछले वाला। आपको बोला कि एक दुकानदार एक वस्तु को ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पर बेच रहा था। If he bought it at ten percent less price, यानी उसने अगर दस परसेंट कम पर खरीदा and sold it at forty percent profit, और आगे चालीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा गया, तो उसको छियासठ रुपये ज़्यादा मिले इस बार। पिछली बार कम मिले थे, इस बार ज़्यादा मिल रहे। और फिर आपको बताना है कि इस वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या रहेगा। तो देखो आप इसको सॉल्व करेंगे, पहले हम वही चीज़ लिखेंगे cost price and selling price. तो कॉस्ट प्राइस एक बार के लिए हम मान लेते हैं कितना, हंड्रेड यूनिट, और जैसे आपको बोला गया है कि ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट पर बेच रहे हैं तो आपका सेलिंग प्राइस भी कितना हो जाएगा? वन ट्वेंटी, क्योंकि हंड्रेड पर परसेंटेज मान कैलकुलेट करना बहुत आसान है, क्योंकि परसेंटेज मान और रियल मान वही होगा हंड्रेड पर। तो फिर आप बोला अगर उसने दस परसेंट कम पर खरीद लिया है तो भाई दस परसेंट कम पर खरीद लो, तो हंड्रेड की बजाय आप दस परसेंट कम पर खरीदो, आप कितने में खरीदोगे? आप बोले हम तो खरीदेंगे नाइन्टी के अंदर, ठीक है। फिर नाइन्टी में खरीद कर आपने इसको बेचा भी तो होगा आपने, और आगे आपने बेचा है फोर्टी परसेंट के प्रॉफिट पर। अब आई बात कि नाइन्टी का फोर्टी परसेंट कितना होता है भाई, तो नाइन्टी का फोर्टी परसेंट आप निकाल सकते हैं कितना आएगा, थर्टी सिक्स। तो अब आप थर्टी सिक्स में बेचोगे, यानी कितने बेचोगे, वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट के अंदर। अब आई अपने पास में फाइनल सॉल्यूशन की तरफ कि पहले वाला सेलिंग प्राइस कितना था 120, बाद वाला सेलिंग प्राइस कितना 126, डिफरेंस कितने का आ रहा है भाई यहाँ से यहाँ तक देखा जाए तो सिक्स यूनिट का डिफरेंस आ रहा है सिक्स, यानी ज़्यादा है सिक्स। और आपको रियल बोला कि कितना ज़्यादा मिलेगा सिक्सटी सिक्स, यानी सिक्स का रियल मान है सिक्सटी सिक्स। तो वन यूनिट का मान कितना आएगा अपने पास इलेवन, और हंड्रेड आपका कॉस्ट प्राइस माना था, और इसका आंसर कितना आएगा ग्यारह सौ। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। इस तरह से आपको कंपेयर करना पड़ेगा, ठीक है। करो इसको नोट, फिर हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो अगला क्वेश्चन भी आपके सामने इसी तरह से है जैसा पिछले वाला क्वेश्चन था, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है क्वेश्चन, बस इसकी लैंग्वेज को आप ज़रूर ध्यान से पढ़ेंगे। एक्स एंड वाई से यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं। आपको बोला एक दुकानदार ने एक्स में खरीदा है और वाई में बेच दिया गया, कब, एट परसेंट के प्रॉफिट के साथ में। एक्स में खरीद कर वाई में बेचा है आठ परसेंट के साथ में, और फिर बोला कि अगर एक्स का मान टेन ट्वेंटी परसेंट कम होता एंड वाई का मान थर्टी सिक्स रुपये अधिक होता तो उसे फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट हो जाता। तो आपको ये बताना एक्स का मान क्या है। चलिए तो यहाँ पर ही देखा जाए तो पूरा वही क्वेश्चन समझना आप कि cost price and selling price की बात करें तो मान लो अगर आपने हंड्रेड में ख़रीदा है और आठ परसेंट के प्रॉफिट पर बेचोगे तो बेचोगे कितने में आप एक सौ आठ, और यही है अपने पास एक्स और वाई का मान कि इसको आपने एक्स मानना था और इसको आपको वाई मानना था, ठीक है। बस एक ही लाइन एक्स्ट्रा है, उससे ज़्यादा कोई कंफ्यूज है नहीं कि एक्स का मान हंड्रेड होगा तो वाई का मान कितना हो जाएगा एक सौ आठ। फिर बोला कितने कम में खरीदते, ट्वेंटी परसेंट अगर आप कम में खरीदे तो बिल्कुल भी कम में खरीद लो, कितना आएगा, तो आप ट्वेंटी परसेंट कम में खरीदेंगे तो आप खरीदेंगे एट्टी के अंदर।
क्योंकि हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी होता है। फिर आपको बोला प्रॉफिट भी कितना, चालीस परसेंटेज। तो आप अब एट्टी को फोर्टी परसेंट के प्रॉफिट और बेचोगे तो भाई कितने में बेचने वाले हैं, एट्टी का forty percent eight into four thirty two इन बत्तीस, तो अपना बेचोगे कितने में, एक सौ बारह के अंदर। अब देखो पहले वाला सेलिंग प्राइस ये है, बाद वाला सेलिंग प्राइस ये है, डिफरेंस कितने का आ रहा है, तो आप बोले 108 से 112 कितना अधिक हो गया, चार यूनिट। और इस चार यूनिट का रियल मान कितना, थर्टी सिक्स, तो वन यूनिट का मान कितना आएगा, नाइन, और एक्स का मान आपसे पूछा गया, एक्स यहाँ पर कितना आपने हंड्रेड, तो हंड्रेड का मान कितना आएगा, नाइन हंड्रेड। तो यहाँ पर भी आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, नोट डाउन करेंगे एंड हम आगे बढ़ेंगे फिर। तो इस तरह से आपको कंपेरिजन वाले क्वेश्चन करने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी इसी तरह से है जैसा आपने पिछला क्वेश्चन किया था। तो यहाँ पर बोला गया आपको कि एक विक्रेता किसी पुस्तक को 10 परसेंट के प्रॉफिट और बेच रहा है, अगर वो इसे 4 परसेंट कम पर खरीदता और eighteen three by four percent के प्रॉफिट पर बेचता तो उसको 60 पैसे ज़्यादा मिलती। 60 पैसे की बात हो रही है, 60 पैसों की। तो आपको बताना उसने उस पुस्तक को खरीदा कितने में है, ठीक है, यानी कॉस्ट प्राइस की बात की जा रही है, जैसे पिछले क्वेश्चनों में आपको कॉस्ट प्राइस ही पूछा गया। अगर कभी आपको सेलिंग प्राइस पूछ ले तो आपको बाद वाले का मान निकालना पड़ जाएगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे भाई cost price and selling price की बात करते हैं। Cost price and selling price, देखो आपने 10 परसेंट के प्रॉफिट और बेचा, यानी पहले आपने 100 में खरीदी होगी तो बेचा कितने में होगा, 110 के अंदर, तो यहाँ पर हो गया आपको 10 परसेंट का प्रॉफिट। अब देखो बाद में आपको बोला कितना कम में खरीदते, अगर आप 4 परसेंटेज कम में खरीदते यानी 96 में खरीदते, बिल्कुल सही है। फिर आप इसको eighteen three by four percentage, eighteen three by four percent profit पर बेचते तो आपको 60 पैसे ज़्यादा मिलते। चलो इसका मान निकालते हैं। तो यहाँ पर देखो आपको eighteen three by four percent दिया, इसको ज़रा सॉल्व करेंगे कितना आएगा, अट्ठारह इंटू चार बहत्तर और तीन पिचहत्तर, seventy five by four in fraction मान आएगा अपने पास तीन बटे सोलह, यानी नाइन्टी सिक्स का थ्री बाई सिक्सटीन आपको प्रॉफिट होगा। तो आपका आंसर कितना होगा, सोलह का भाग छः बार, six into three eighteen, profit कितना होगा आपको अट्ठारह का। अब जब 96 पर 18 का प्रॉफिट होगा तो आप सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा भाई, तो आप 96 में 18 ऐड करेंगे आपका आंसर आएगा 114। ठीक है, तो 96 में खरीदेगा और 114 में बेचेगा तो आपको कितने का फायदा होगा, 60 पैसों का। कि बाद वाला सेलिंग प्राइस ये रहा और ये रहा पहले वाला सेलिंग प्राइस, पहले वाला सेलिंग प्राइस 110 है, बाद वाला 114 है, ज़्यादा कितना है तो ज़्यादा अपने पास 4 है, इसका रियल मान कितना है 60, तो वन यूनिट का मान कितना आएगा 15। पैसों की बात हो रही है तो अपना आंसर भी यहाँ पर कितने में आएगा, पैसों में।
अब आगे बोला आपको कि खरीदा कितने में, तो खरीदा कितने में, हंड्रेड में, तो हंड्रेड का मान कितना आएगा पंद्रह सौ, और ये पंद्रह सौ भी क्या होंगे, पैसे ही होंगे। और आंसर आपको रुपये में पूछा तो आंसर कितना आएगा पंद्रह, पंद्रह सौ पैसे बराबर हो जाएंगे पंद्रह रुपये। ये ध्यान रखना आपको। तो बिल्कुल आपने अभी जो दो तीन क्वेश्चन पढ़े थे सब के सब एक जैसे ही थे और बिल्कुल आसान आसान सा मैंने आपको सॉल्यूशन भी बताया था कि पहले हम कितने बेच रहे थे, बाद में कम में खरीदा, ज़्यादा में खरीदा, कितने परसेंट प्रॉफिट बेचे और फिर आपको सेलिंग प्राइस में क्या फ़र्क आया है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आपको कभी गलत नहीं होने चाहिए। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब कंपेरिजन वाले कुछ और क्वेश्चन हैं, उनको भी ध्यान से पढ़ेंगे आप। आपको बोला an article was sold at twenty five percent profit, कि किसी भी वस्तु को पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा जा रहा था और had it purchase at R S twenty less and sold at R S ten less, कि अगर आपने इसको बीस रुपये कम में ख़रीदा और दस रुपये कम में बेचा होता तो आपका प्रॉफिट परसेंटेज फाइव परसेंट से बढ़ जाता, यानी पहले ट्वेंटी फाइव है तो बाद में आपका प्रॉफिट थर्टी हो जाता। चलिए इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, तो आपको एक ही बात ध्यान रखना है, पहले को आपको प्रॉफिट कितने का दिया है, पहले आपको प्रॉफिट दिया है ट्वेंटी फाइव परसेंटेज और इसका फ्रैक्शन मान होता है एक बटे चार, यानी आप पहले कोई चार वाली वस्तु को कितने में बेच रहे थे, एक बढ़ाकर यानी पाँच में आप बेच रहे थे, चार वाली वस्तु पाँच में बेच रहे थे। तो हमारे पास ये कोई रियल मान तो है नहीं, इसलिए हम क्या मानेंगे, कॉस्ट प्राइस तो फोर एक्स मानेंगे एंड सेलिंग प्राइस क्या मानेंगे, five x. Cost price four, four पर एक बढ़ाएंगे कितना हो जाएगा फाइव एक्स। अब आपको बोला गया कॉस्ट प्राइस ट्वेंटी कम और सेलिंग प्राइस टेन कम, तो ये रहा कॉस्ट प्राइस, इसको ट्वेंटी कम कर दो, और ये रहा सेलिंग प्राइस, इसको कितना कम करेंगे टेन। अब क्या होगा, इस नए कॉस्ट प्राइस और नए सेलिंग प्राइस के अकॉर्डिंग आपको फाइव परसेंट अधिक प्रॉफिट होगा, यानी पहले पच्चीस का हो रहा था, अब पाँच और बढ़ाएंगे कितना हो जाएगा थर्टी, और थर्टी का प्रॉफिट होता है आप क्या लिखेंगे यहाँ पर एक सौ तीस बटे सौ या फिर तेरह बटे दस लिखेंगे। अब ये हो जाएंगे दोनों के दोनों बराबर। क्लियर है बात यहाँ तक की। तो पहले वाला कॉस्ट प्राइस अपने पास फोर और फोर पर एक बढ़ाकर पाँच लिखा था, जितना कम करना दोनों में कम किया। अब नए प्रॉफिट के हिसाब से आपने सॉल्व किया है। अब देखो टेन जाएगा इस साइड तो मल्टीपल हो जाएगा, तो इसको मल्टीपल करेंगे फोर एक्स माइनस ट्वेंटी को थर्टीन से, और टेन इस साइड जाएगा इनके मल्टीपल हो जाएगा फाइव एक्स माइनस टेन से। अब देखो thirteen into four fifty two, thirteen into two twenty six, और टेन इंटू फाइव फिफ्टी, और टेन इंटू टेन हो जाएगा हंड्रेड। अब देखो दो सौ साठ इस साइड जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा और पचास इस साइड आएगा नेगेटिव हो जाएगा। टू एक्स is equal अपना पास कितना रहेगा वन सिक्सटी, तो एक्स का मान अपने पास कितना आएगा एट्टी।
तो फिर आपको क्या पूछा गया भाई कि वस्तु का क्रय मूल्य कितना था और क्रय मूल्य कितना था अपने पास है, एक बढ़ाया था फाइव एक्स एंड एक ये पहले वाला कितना था फोर एक्स। क्रय मूल्य फोर एक्स था एंड सेलिंग प्राइस अपने पास में फाइव एक्स था, तो फोर एक्स का मान अपने पास कितना आएगा eight into four three twenty, तो तीन सौ बीस यहाँ ऑप्शन नंबर आपको डी में मिल जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे आपको सॉल्व करना है कि पहले किस हिसाब से बेचे जा रहे थे, बाद में कितना कम करना, हो सकता है कभी आपको बढ़ाने की भी बात कर दे, जैसा बोला जाए उस हिसाब से आपको चलना है। ठीक है, इसको नोट करेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन फिर से आपको इसी टाइप के हैं जिस टाइप से अभी लास्ट वाला क्वेश्चन किया था कि भाई एक वस्तु को आपने ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा गया है और अगर आपने कॉस्ट प्राइस को पाँच सौ रुपये कम और सेलिंग प्राइस को दो सौ रुपये कम किया है तो आपका प्रॉफिट परसेंटेज फिर से दस परसेंट से बढ़ जाएगा, यानी पहले ट्वेंटी बाद में टेन बढ़ेगा कितना हो जाएगा थर्टी। तो आप यहाँ पर लिखेंगे पहले का प्रॉफिट परसेंटेज कितना दिया गया है ट्वेंटी परसेंटेज और इसका फ्रैक्शन मान होता है एक बटे पाँच। ये सबको याद है आपको क्योंकि हंड्रेड का ट्वेंटी कितना पार्ट होता है वन फिफ्थ। तो आप यहाँ पर लिखेंगे कॉस्ट प्राइस अगर अपना फाइव एक्स था तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा सिक्स एक्स। यहाँ तक की बात क्लियर है। फिर देखो कॉस्ट प्राइस कितना कम किया, सेलिंग प्राइस कितना कम किया, उस हिसाब से हम कम करते जाएंगे। तो आप बोलेंगे कॉस्ट प्राइस जो फाइव एक्स था पहले उसमें आप कम करेंगे पाँच सौ और सेलिंग प्राइस अपना सिक्स एक्स था उसमें से कम करेंगे आप दो सौ रुपये, तब आपको प्रॉफिट कितना होगा दस एक्स्ट्रा होगा, यानी बीस और दस कितना हो जाएगा थर्टी, और थर्टी करेंगे तो वापस वही बात तेरह बटे दस, क्योंकि दस पर तीन का प्रॉफिट हो जाएगा आपको और हंड्रेड पर थर्टी का हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक। अब देखो आप आगे सॉल्व करते हैं कि टेन यहाँ पर आएगा इसका मल्टीपल, थर्टीन का फाइव से मल्टीपल करो sixty five, thirteen into five sixty five hundred, और टेन को मल्टीपल करो यहाँ से आएगा सिक्सटी एक्स माइनस आएगा टू थाउजेंड। अब आगे कैलकुलेट करेंगे आप, एक्स को इस साइड भेजेंगे कितना बचेगा फाइव एक्स, और इस माइनस वाली संख्या को इस साइड लाएंगे कितना बचेगा पैंतालीस सौ। तो बताओ एक्स का मान कितना है अपने पास है नौ सौ। अब आपने एक्स का मान तो निकाल लिया गया, आपको पूछा इसका कॉस्ट प्राइस कितना होगा, कॉस्ट प्राइस कितना फाइव एक्स, तो आपका आंसर भी कितना आएगा फाइव एक्स का नाइन इंटू फाइव, वापस आंसर आपका पैंतालीस सौ आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपको सी में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको कॉस्ट प्राइस पूछा जा सकता है, पहले वाला सेलिंग प्राइस पूछा जा सकता है, बाद वाला सेलिंग प्राइस पूछा जा सकता है, बाद वाला कॉस्ट प्राइस पूछा जा सकता है। इन सभी का मान आप निकाल सकते हैं इस तरह से, लेकिन स्टार्टिंग आप हमेशा इसी तरह से करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हंड्रेड मानने की आपको जरूरत नहीं होगी। क्लियर है यहाँ तक? तो इसको आप नोट करेंगे, फिर हम अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपके सामने है और यहाँ पर देखो फ्रैक्शन वैल्यू कुछ इस प्रकार से दी गई, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं, बिल्कुल आसानी से हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आपको बोला कि एक वस्तु को eleven one by nine percent के प्रॉफिट पर बेचा जा रहा है, ठीक है। फिर बोला कि अगर क्रय मूल्य तेरह सौ रुपये और विक्रय मूल्य में तीन हज़ार रुपये कम कर दिए जाएं, क्रय मूल्य में तेरह सौ एंड विक्रय मूल्य में तीन हज़ार, तो आपको लॉस हो जाएगा इस बार कितना, nine one by eleven percent. यहाँ पर इतने कोई परसेंट बढ़ाने की कम करने की बात नहीं की गई, डायरेक्टली पहले प्रॉफिट हो रहा था, बाद में आपको लॉस हो जाएगा। तो पहले वाले परसेंटेज का मान का यूज करते हैं कि पहले आपको प्रॉफिट कितना हो रहा था, eleven one by nine percentage and इसका फ्रैक्शन मान होता है एक बटे नौ। तो यहाँ पर आप लिखेंगे भाई कॉस्ट प्राइस अगर अपने पास नाइन एक्स था तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया था, टेन एक्स, यानी नौ पर एक का प्रॉफिट। यहाँ तक की बात क्लियर है कि आपने cost price and selling price लिखा है। फिर देखो कॉस्ट प्राइस कितना कम हुआ है और सेलिंग प्राइस कितना कम हुआ उसकी बात करेंगे। तो नया कॉस्ट प्राइस कितना आएगा अपने पास में, nine x minus thirteen hundred, और नया सेलिंग प्राइस क्या आएगा अपने पास में, ten x minus three hundred, three thousand. और इस केस में हो रहा आपको लॉस एंड इसका फ्रैक्शन मान कितना होता है, एक बट्टे ग्यारह। यानी अब ग्यारह वाली वस्तु कितने में बिकने वाली है, दस के अंदर। पिछली बार लॉस हुआ था, यहाँ पर अब पिछली बार प्रॉफिट हुआ था, यहाँ पर लॉस है, तो आप ग्यारह पर एक कम करोगे यानी कितना हो जाएगा, दस बट्टे ग्यारह। और अब ये दोनों के दोनों हैं बराबर। और आगे सॉल्व करेंगे, दस को नौ से गुणा करो नाइन्टी एक्स माइनस तेरह को गुणा करेंगे तेरह हज़ार हो जाएगा, और ग्यारह का गुणा करो यहाँ से कितना आएगा एक सौ दस एक्स, और तीन इंटू ग्यारह तैंतीस और पीछे जीरो यानी तैंतीस हज़ार। ठीक है, अब देखो एक्स को एक्स की साइड में भेज दो, नंबरों को नंबर साइड, तो तैंतीस में से तेरह घटाओ कितना बचेगा बीस हज़ार, और एक सौ दस में नाइन्टी घटाएंगे कितना बचेगा ट्वेंटी एक्स, तो एक्स का मान आएगा अपने पास में एक हज़ार। ठीक है, एक्स का मान आ चुका है। अब आपसे पूछा क्या गया, आपको पूछा कि वस्तु का क्रय मूल्य और कॉस्ट प्राइस कितना है नाइन एक्स, इन नाइन एक्स का मान कितना आएगा अपने पास है नौ हज़ार, जो कि ऑप्शन नंबर डी में अपने पास है। ठीक है, इस तरह से आपको कैलकुलेट करना होगा। चलिए अब देखो मैंने एक अच्छा क्वेश्चन लिया है, इनको आप समझेंगे बढ़िया तरीके से। अगर आपके मेंस के एग्जाम कभी कभार ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाएंगे तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो पहले आप पूरे ढंग से क्वेश्चन को पढ़ेंगे तभी हम आंसर समझ पाएंगे। ठीक है, आपको दिख रहा होगा पूरा क्वेश्चन। आपको दिखा है कि भाई सोलह सेब का क्रय मूल्य यानी the cost price of sixteen apples is equal to the selling price of ten apple. देखो अलग अलग बात करेंगे, पहले हम एप्पल की बात कर लेंगे, पूरा सॉल्यूशन समझा देता हूँ आपको मैं।
एप्पल की बात करें, आपको बोला सिक्सटीन का कॉस्ट प्राइस एंड टेन का सेलिंग प्राइस बराबर है। सिक्सटीन सी पी इक्वल अपने पास है टेन एस पी। तो यहाँ से देखो सी पी एंड एस पी का रेशियो कितना आएगा अपने पास है, तो आप बोलेंगे फाइव बाई सिक्सटीन इस साइड आएगा, कितना आएगा एट। क्लियर है यहाँ तक की बात। फिर बात करेंगे आगे आप the cost price of twelve orange is equal to the selling price of sixteen orange. अब बात करेंगे हम ऑरेंज की, देखो ऑरेंज की बात करें तो इसमें भी आपको कुछ बोला गया था ना भाई, बारह का कॉस्ट प्राइस और सोलह का सेलिंग प्राइस बराबर है, यानी twelve C P is equal to sixteen S P. तो यहाँ से देखो cost price and selling price ratio कितना आएगा, बारह और सोलह दोनों दोनों चार से कट जाएँगे तो फोर बाई थ्री, यहाँ से अपना ये रेशियो आ गया है। फिर आगे बोला आपको and the cost price of six mangoes is the equal to the selling price of four mangoes. अब बात करेंगे आप मैंगो की, तो आप देखो मैंगो में आपको क्या बोला गया है कि भाई छः की कॉस्ट प्राइस यानी six C P is equal to क्या होगा फोर एस पी। तो यहाँ से देखो cost price and selling price का रेशियो कितना है अपने पास है, तो दोनों दो से कर जाएँगे टू बाई थ्री। क्लियर है, मैंगो की बात होगी। अब देखो लास्ट में आपको क्या बोला गया, if the ratio of the cost price of one apple one orange and one mango is the ratio of one one and two, कि अब इन तीनों का एक साथ में कॉस्ट प्राइस की बात करें तब आपका ratio one one and two होना चाहिए। ठीक है, then find the net profit percent on the sale of one apple two orange and two mangoes. की बाद में आपको बेचना कितना कितना है, एक एप्पल दो ऑरेंज और तीन मैंगो। तो आप पहले इतना खरीदोगे फिर आप बेचोगे, तो पहले हम कॉस्ट प्राइस भी लिखेंगे फिर हम सेलिंग प्राइस भी लिखेंगे इनकी, एंड then अपन आगे सॉल्व करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको इनका यूज करना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले कि ये रेशियो सही बैठना चाहिए आपका वन वन एंड टू का, यानी अपने पास में एप्पल एंड ऑरेंज का रेशियो कॉस्ट प्राइस सेम आना चाहिए। तो एप्पल एंड ऑरेंज का क्या यहाँ पर सेम आ रहा है, तो अभी तक तो बिल्कुल भी सेम नहीं आ रहा, आपको सेम बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, यानी फाइव एंड फोर को इक्वल करेंगे, इसलिए इसको मल्टीप्लाई कर दें आप फोर बाई फोर से, तो अपना आंसर कितना आएगा ट्वेंटी अपॉन थर्टी टू। और इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव अपॉन फाइव से, तो ये कितना बनेगा ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन। तो आपने देखा कि एप्पल एंड ऑरेंज का तो कॉस्ट प्राइस बराबर हो गया, यानी वन एंड वन का रेशियो, एंड आपने मैंगो का कॉस्ट प्राइस इनसे डबल है, यानी ये अगर बीस होगा तो मैंगो चालीस होना चाहिए, और इसको चालीस बनाएंगे तो आप मल्टीप्लाई किससे करेंगे ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी से, क्योंकि cost price and selling price का भी रेशियो वही रहना पड़ेगा। तो इसका मान कितना आएगा अपने पास चालीस बटे साठ। अब देखो ये तो आपने रेशियो निकाल ही लिया भाई सभी का, और पूरी कंडीशन आपने सही से सॉल्व कर ली गई। अब आपको आगे पूछा गया आपको एक एप्पल खरीदना है, दो ऑरेंज और तीन मैंगो आपको खरीदना है, उतना आपको बेचना है, तो बताओ प्रॉफिट होगा कि लॉस। तो हम बात करेंगे पहले इनकी कॉस्ट प्राइस की। तो देखो आपने एक एप्पल खरीदा और एक एप्पल की प्राइस कितनी है, ट्वेंटी। फिर आपने दो ऑरेंज खरीदोगे और ऑरेंज की प्राइस ट्वेंटी, ट्वेंटी का और दो के हिसाब से खरीदोगे प्राइस कितना लगेगा, चालीस। फिर आपने दो मैंगो खरीदे और एक मैंगो का प्राइस चालीस है तो दो का कितना होगा, अस्सी। तो कुल मिलाएगा आपको कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, वन फोर्टी। अब बात करेंगे हम सेलिंग प्राइस की कि जब आप इनको बेचोगे किस किस हिसाब में बेचोगे, तो आप बेचोगे भी वही चीज़। तो एक एप्पल को बेचोगे आप कितने में, थर्टी टू में, तो आप यहाँ पर लिखेंगे थर्टी टू। आप देखो दो ऑरेंज को बेचोगे पंद्रह के हिसाब से, फिफ्टीन इंटू टू कितना हो जाएगा, थर्टी। फिर आप दो मैंगो को बेचोगे सिक्सटी के हिसाब से, सिक्सटी इंटू टू कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी। अब बताओ कुल मिला के आपका सेलिंग प्राइस कितना आया है, तो आप लिखेंगे thirty two, thirty and one twenty, ये कितना हो जाएगा, वन एटी टू। तो अब आप बता सकते हैं भाई कि 140 में खरीदा है और एक सौ बयासी में आपने बेचा है, प्रॉफिट हुआ कि लॉस। तो आप सीधा सीधा बोल सकते हैं डायरेक्टली कि भाई प्रॉफिट तो हुआ है, और प्रॉफिट कितने का हुआ है, तो आप बोलेंगे 42 का प्रॉफिट हो रहा है 140 पर, और परसेंटेज निकालें तो मल्टीप्लाई करते हैं आप 100 से। तो आपने देखा कि 42 से 14 का डिवाइड कर रहा है 10 बार और 14 का भाग 3 बार जाएगा, तो आपका आंसर कितना है, 10 से 100 कटेगा 10 टाइम, 10 इंटू थ्री आपका आंसर आएगा 30% का प्रॉफिट। इस तरह से आप सॉल्व करते हैं। तो पूरा आप ढंग से समझना वैसे कि आपका cost price and selling price ratio क्या आएगा, फिर आपको कितनी कितनी चीज़ें खरीदनी है और कितनी चीज़ें आपको बेचनी है, ठीक है। तो इसको आप देखो थोड़ा आप मेहनत करोगे, दो चार क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो इन चीज़ों को आप डायरेक्टली कर लोगे। कॉस्ट प्राइस या सेलिंग प्राइस क्वेश्चन देखते आप डायरेक्ट यहाँ पर आ जाओगे, ठीक है। जो इस पर आपको प्रैक्टिस करनी है। अब अब देखो आपके पास में बिल्कुल एक लॉजिक वाले क्वेश्चन है, उनको समझना कि इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आपको क्या अप्रोच लगानी होगी। देखो आप पहले इस क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझेंगे कि आपको बोला कि एक आदमी अपनी घड़ी को एक सौ चौवालीस में बेचता है तो इसका प्रॉफिट परसेंटेज का मान और कॉस्ट प्राइस यानी लागत मूल्य दोनों के दोनों बराबर हैं। कैसे कि मान लो आपने कोई चीज़ को 50 में खरीदा है तो उस पर 50% का प्रॉफिट, अगर उसको आपने 60 रुपये में खरीदा है तो 60% का प्रॉफिट, 80 रुपये में खरीदा है तो 80% का प्रॉफिट, 90 में खरीदा है तो 90% का प्रॉफिट, तब दोनों के मान बराबर बराबर होते हैं। तो यहाँ पर जब आप किस हिसाब से खरीदोगे और कितने परसेंट का प्रॉफिट ताकि अपने को एक सौ चौवालीस का सेलिंग प्राइस मिलेगा।
तो आपको देखना है यहाँ पर कि मान लो कि आपने एक्स रुपये में खरीदा है और जब आप एक्स परसेंट का प्रॉफिट कमाओगे तो बिकेगी कितने में, हंड्रेड प्लस एक्स के अंदर, और परसेंटेज हटाओगे अपॉन आएगा हंड्रेड इक्वल अपना कितना बचेगा वन फोर्टी फोर। तो अब देखो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो यहाँ से आगे सॉल्व करोगे अपने पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, क्योंकि x का मल्टीपल x से होगा तो एक्स स्क्वायर, x का मल्टीपल हंड्रेड से हंड्रेड एक्स, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। और हमको उसी टाइम को बचाना है। कैसे कि आप ऑप्शन की मदद लेंगे यहाँ पर कि आंसर तो भाई इन चारों ऑप्शन में से होना है। तो आपने देखा कि पहली बार कि यहाँ पर पॉइंट नहीं है, एक सौ चौवालीस से पूरी संख्या आई है, यानी हंड्रेड का पूरा भाग जाएगा इन दोनों के अंदर, जब भी तो पूरा नंबर आएगा। तो सौ का इन दोनों में पूरा भाग गया, यानी फाइव वाले डिजिट होंगे तो तो पूरा भाग जाएगा नहीं। ये दो तो कैंसिल हो गए, अब दो बचे इनका यूज कर लो। नाइन्टी यहाँ पर रखोगे आप लिखोगे ninety into one ninety upon hundred, तो आप देखें दो जीरो दो जीरो कट गए, उन्नीस इंटू नौ कितना हो जाएगा वन सेवेंटी वन, जो कि गलत है। तो बचा कौन सा ऑप्शन, सी। तो इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। आपने लिखा एटी, तो प्रॉफिट अगर एटी परसेंट आप बेचो कितने में, वन एटी परसेंटेज में, और अट्ठारह इंटू आठ होता है एक सौ चौवालीस, और इस तरह से आप आंसर निकाल सकते हैं। तो ज़्यादा आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन कभी नहीं बनानी है इन क्वेश्चनों में, डायरेक्टली आपको ऑप्शन अप्रोच लगानी है। और ये हंड्रेड वाला भी ध्यान रखना कि यहाँ पर नंबर पॉइंट में नहीं, इसका मतलब पाँच वाला तो नहीं होना चाहिए। ठीक है, करो इसको नोट, फिर हम अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। चलो एक क्वेश्चन फिर से आ गया अपने पास अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन भी इसी तरह से जैसा पिछले वाला था, लेकिन अब बेच कितने में रहे आप, one thirty one point two five के अंदर। तो बताओ आपको कि यहाँ पर भी cost price and profit percent दोनों बराबर बराबर हैं, तो आपको कॉस्ट प्राइस यहाँ पर बतानी है कितना होगा भाई। तो आप वापस वही चीज़ लिखोगे x into hundred plus x, इतने का आप प्रॉफिट बेचोगे तो आप वस्तु बिकी कितने में, one thirty one point two five के अंदर। तो इस बार आपने देखा कि हंड्रेड का पूरा भाग गया नहीं होगा, तब भी यहाँ पर नंबर पॉइंट में आए हैं, दो संख्या छोड़कर पॉइंट या हंड्रेड का भाग बिल्कुल नहीं गया होगा, तो जीरो होगा, यानी यहाँ पर तो ये तो नहीं आना चाहिए, ठीक है, तो और ये भी नहीं आना चाहिए। अब बचा एटी फाइव और सेवेंटी फाइव, तो जब एटी फाइव लिखोगे आप तो आप लिखोगे एटी फाइव इंटू ये हो जाएगा one eighty five upon hundred, तो बताओ आंसर कितना आएगा। तो आप एटी फाइव का मल्टीपल करेंगे, ठीक है, तो आप देखें अट्ठारह इंटू आठ एक सौ चौवालीस आ रहा है, लगभग एक सौ चालीस से एक्स्ट्रा ही जा रहा है, तो ये तो गलत हो गया। फिर आप लिखेंगे seventy five into one seventy five, तो ऑप्शन लास्ट यही बचा है और यही आपका आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको सॉल्व करना है, क्लियर है बातें। तो जब भी आपको ऐसे डायरेक्ट वाला क्वेश्चन आए तो ऐसे सॉल्व कर लेना है। चलिए एक क्वेश्चन आपको और करा दूँ, अगर आपको लॉस की बातें आ जाएँ, और ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे पूछा भी गया था और वहाँ पर ओनली ऑन ये वाले ऑप्शन थे, पीछे वाले, आगे वाले मैंने खुद नहीं डाले यहाँ पर।
तो यहाँ पर आपको बोला कि Ron sells an article for twenty one rupees and to loss and as much the percentage he bought than the purchase price of the item is. कि इसने भाई जितने रुपए में खरीदा है उतने परसेंटेज के बराबर इसको लॉस हो गया है और लॉस होने के बाद में बेचा कितने में, इक्कीस रुपए के अंदर। तो आपको बताना इसका कॉस्ट प्राइस। तो पिछले वाला सेम क्वेश्चन अपने पास होगा कि इसका कॉस्ट प्राइस अगर अपने पास एक्स है तो इसका लॉस परसेंटेज भी अपने पास में एक्स परसेंटेज ही है, तब भी ये दोनों मान बराबर बराबर होते हैं। तो आप लिखेंगे अब इसका सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो सेलिंग प्राइस आपको यहाँ पर इक्कीस दे रखा है और अपने हिसाब से सॉल्व किया जाएगी इसके हिसाब से, तो आप लिखेंगे एक्स इंटू, अब लॉस होता तो आप हंड्रेड में से घटा कर लिखते हैं अपॉन हंड्रेड और कितना आना चाहिए इक्कीस। तो यहाँ पर भी वापस वही फंडा लगेगा कि आपने देखा नंबर पूरा पूरा जा रहा है, यानी हंड्रेड का पूरा भाग गया होगा, यानी जीरो तो आएंगे आएंगे। तो यहाँ से पीछे वाला देखा जाए जीरो लग रहे हैं सब के सब, और इसमें जीरो वाला एक, यानी ऑप्शन डायरेक्ट आप टिक कर सकते हैं डी, ठीक है। लेकिन आप पूरा चेक भी कर सकते हैं कि डी कैसे आएगा, कि थर्टी एंड सेवेंटी दोनों कैसे पॉसिबल हैं। तो आप देखेंगे भाई कि अगर मैं यहाँ पर थर्टी लिखूंगा तो थर्टी का लॉस हो गया ना, आप सेवेंटी परसेंट में बेचोगे तब भी आपका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी वन ही आएगा। एंड अगर आपने सेवेंटी में खरीद कर सेवेंटी परसेंट लॉस, अब जब सेवेंटी का लॉस होगा तो आप बेचेंगे कितने में, थर्टी के अंदर, और तब भी आपका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी वन। इसलिए आपको ऑप्शन ये सही है। और जब पूरा भाग चला जाए इसका मतलब ये तो गलत हो ही जाएंगे डायरेक्टली, क्योंकि जीरो आपको आना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरह का आपको क्वेश्चन करने पड़ेंगे। तो आज की क्लास में आपने एस पी एंड सी पी से रिलेटेड कंपेरिजन वाले दो तीन तरीके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में पढ़ा था, और एग्जाम में जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आपको एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सेशन के साथ जुड़ते रहने के लिए धन्यवाद। कल हम अगली क्लास पढ़ेंगे, ठीक है।